नमस्कार, स्वागत है आपका संवाद तीन सौ पैंसठ देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं दिग्विजय सिंह चौहान। उत्तराखंड की आज की ताजा तरीन खबरों को लेकर हाजिर हूं और अब नजर डालते हैं उत्तराखंड की खबरों पर। BAGESHWASR में जिला विकास प्राधिकरण के नियमों को लेकर जनता में भारी आक्रोश है। प्राधिकरण को काला कानून बताते हुए इसके विरोध में नगर के व्यापारियों ने अपनी दुकानें बंद रखी। साथ ही जिला विकास प्राधिकरण हटाओ मोर्चा ने जनसभा का आयोजन भी किया, जिसमें उन्होंने प्राधिकरण के चलते दो लोगों की आत्महत्या के लिए जिला विकास प्राधिकरण के उपाध्यक्ष, जिलाधिकारी और सचिव अपर जिलाधिकारी को दोषी बताया।
महायोजना बागेश्वर और प्राधिकरण के जो दोहरे काले कानून यहाँ पर बागेश्वर की जनता के ऊपर थोपे गए हैं, उसकी उसके विरोध में आज प्राधिकरण हटाओ मोर्चा को व्यापार संघ का पूर्ण समर्थन जो हमको आज मिला है, इसके लिए हम उसके हार्दिक आभारी हैं। चाहूंगा जहां की संपूर्ण जो पर्वतीय जनपद हैं अभी वो प्राधिकरण के काले कानूनों से त्रस्त हैं, तो वहीं बागेश्वर की भोली भाली जनता महायोजना और प्राधिकरण के दोहरी मार झेलने को बाध्य है।
पिथौरागढ़ में जंगली जानवरों के हमले लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं। दो दिन पहले जहां शहर के करीब एक महिला की जान तेंदुए के हमले में चली गई थी, वहीं शुक्रवार को बडारी गांव में एक व्यक्ति पर भालू ने जानलेवा हमला कर दिया। भालू के हमले में नरेंद्र सोन की हालत गंभीर हो गई। जिला चिकित्सालय में भर्ती नरेंद्र के पैर का एक ऑपरेशन हो चुका है, लेकिन अभी भी उन्हें काफी गंभीर चोटें आई हैं। लगातार बढ़ते जानवरों के हमले से जहां वन विभाग सवालों के घेरे में है, वहीं राजनीति भी गर्मा रही है।
एक तरह जहां तीन चार दिन से गुलदार का एक तरह से मैं कह सकता हूँ आतंक है पिथौरागढ़ में, और दूसरी तरह आज ये घटना हुई है, तो शासन को भी इस बारे में अवगत करा दिया गया है।
राजधानी Dehradun के प्रेमनगर थाना क्षेत्र से एक मृतक बच्ची के शव को कब्र से निकालकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया। स्थानीय लोगों ने बच्ची की संदिग्ध हालत में मौत होने की शिकायत की थी। उससे पहले बच्ची के परिजन बच्ची को दफना चुके थे, जिसके बाद पुलिस ने कार्रवाई करते हुए बच्ची के शव को कब्र से बाहर निकलवाया।
कल सौ नंबर में सूचना आई थी जिसमें ये बताया गया था कि प्रेमनगर थाना क्षेत्र अंतर्गत एक सात साल की बच्ची है जिसकी संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हो गई है। उस सूचना पे क्षेत्राधिकारी नगर व थानाध्यक्ष प्रेमनगर जो है मौके पे पहुंचे। आसपास के गांव वालों द्वारा जब बताया गया कि उसकी संदिग्ध परिस्थितियों में मौत हुई है और परिजनों द्वारा उसे जो है दफना दिया गया है, तो मौके पे मजिस्ट्रेट को भी इस संबंध की सूचना दी गई और बॉडी जो है उसे निकाला गया और आज इसका पोस्टमार्टम किया जाएगा।
टिहरी जिले में जिला विधिक सेवा प्राधिकरण के द्वारा अट्ठाईस सितंबर से संकल्प नशा मुक्ति अभियान की शुरुआत की जाएगी। जिला विधिक सेवा प्राधिकरण के सचिव का कहना है कि नशे के खिलाफ जागरूकता के साथ ही ग्रामीण क्षेत्रों में कानून संबंधित जानकारियां भी दी जाएंगी।
जो इस महीने जो अट्ठाईस तारीख आने वाली है, अट्ठाईस सितंबर को अट्ठाईस सितंबर को Dehradun में माननीय उच्च न्यायालय के द्वारा हमारे माननीय राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण की ओर से एक योजना लॉन्च की जा रही है और जो नशा पीड़ितों के जो उनके कल्याण के लिए और उनको रिहेबिलिटेट करने के लिए, काउंसलिंग करने के लिए और नशा उन्मूलन के लिए एक योजना है।
मसूरी के बल्लोगंज स्थित पांच सितारा होटल में wraps and sips dish launch की गई, जो कि मैक्सिकन डिश है, जिसे यूरोपियन अंदाज में प्रस्तुत किया जाएगा। बताया जा रहा है कि इस डिश का स्वाद बहुत ही लजीज है। ये डिश यहां आने वाले पर्यटकों और खाने के शौकीनों को एक नया स्वाद भी देगी।
हर बार की तरह इस बार भी जैसे every quarter we keep doing some festivals, और this time it is wraps and shaps. This is a Mexican delicious wraps.
हमेशा हमारी कोशिश ये रहती है कि हम हमेशा कस्टमर्स के लिए कुछ नया करें। जो मेन्यू है वो तो फिक्स है, मेन्यू आप हर तीन महीने में चार महीने में नहीं चेंज कर सकते, बट आप छोटे छोटे प्रमोशन चला के, जैसे ये रैप्स का प्रमोशन अभी हमने चलाया है, इससे आप कस्टमर्स को मेन्यू से अलग चीज़ें दे सकते हैं।
टोटल हेल्दी फूड है, इसके अंदर पूरा सलाड्स है और मीट के पीसेस है। इसमें ऐसा कोई फैट इंग्रेडिएंट्स मतलब ऐसा यूज़ नहीं किया गया कि हम लोग फैट, सारा का सारा ग्रिल में है।
पिथौरागढ़ के मुनस्यारी तहसील में नाचनी, टिमटिया, बांसबगड़ और राया बजेता क्षेत्र में लगातार तेज बारिश के चलते पांच मकान क्षतिग्रस्त हो गए। टिमटिया में मकान में मलबा पड़ जाने से एक व्यक्ति की मौत हो गई, जबकि दो महिलाएं घायल हैं। इसी तरह से राय बजेता में भी पांच लोग घायल हुए हैं। वहीं इस घटना में दर्जन भर मवेशियों के भी दबकर मर जाने की खबर है। प्रशासन लगातार रेस्क्यू का काम चला रहा है।
मुंशियारी क्षेत्र में जो है टिमटिया बोरा नाम का एक ग्राम पंचायत है, उसमें एक मकान में मलबा घुसने की वजह से तीन लोग दबे दबने की सूचना प्राप्त हुई थी। एस डी आर एफ की टीम और तहसील की टीम वहां पे पहुंच गई थी। उसके पश्चात उसमें से एक व्यक्ति, उनका नाम जो है राम सिंह है, उन उम्र सत्तर साल, उनका मृत्यु हो गया है उसमें दबने की वजह से। उनका शव भी वहां से निकाल लिया गया है।
मसूरी में टैक्सी ओनर्स एसोसिएशन के पदाधिकारियों ने प्रेस वार्ता करते हुए खुद पर लगे सभी आरोपों को बेबुनियाद बताया। आपको बता दें कि एसोसिएशन के कुछ सदस्यों ने दो दिन पूर्व यूनियन के पदाधिकारियों का विरोध किया था और पदाधिकारियों पर वित्तीय अनियमितता बरतने का आरोप लगाकर फिर से चुनाव करवाने की बात कही थी, जिस पर प्रेस वार्ता कर टैक्सी ओनर्स एसोसिएशन ने सभी आरोपों को बेबुनियाद बताया।
नहीं, आरोप लगाए तो सिद्ध करें ना वो आरोप। आरोप अगर सिद्ध नहीं करेंगे तो इनके खिलाफ मैं कानूनी कार्रवाई करूंगा। दूसरी बात, जो हमारे जो इन्होंने आरोप लगाए, मेरा हर साल ऑडिट होता है और उसकी मेरे पास सारे रिकॉर्ड हैं, उसमें कोई ऐसी परेशानी नहीं है। और जो लगा, आरोप इन्होंने लगाए गलत लगाए हैं।
तो मुझे पता चला कि इन लोगों ने हम पे आरोप लगाए हैं और आरोप लगाने में उसमें आधे लोग तो हमारी यूनियन के सदस्य नहीं थे। वित्तीय अनियमितता जो इन्होंने हम पे आरोप लगाए ये सिद्ध करें, नहीं तो मैं इन पे कानूनी कार्रवाई करूंगा, मैं इन पे इसका केस, मानहानि का केस जरूर करूंगा।
जोशीमठ के गोविंद घाट में भारी अतिवृष्टि और बादल फटने से बरसाती नाले ने काल बनकर तबाही मचा दी। करीब एक से डेढ़ दर्जन वाहन मलबे की चपेट में आ गए, जबकि गोविंद घाट की मुख्य पार्किंग स्थल को भी भारी नुकसान पहुंचा। गनीमत यह रही कि डेकन कंपनी का हेलीपैड जिसमें खड़े चौपर इस नाले की चपेट में आने से बाल बाल बच गए। पूरी घटना में किसी के हताहत होने की कोई खबर नहीं है।
साढ़े पाँच बजे गोविंद घाट एरिया में बादल फटने की सूचना मिली और उसके बाद तुरंत एस डी आर एफ, पुलिस और प्रशासन यहाँ पे मौके पे पहुंचा और रेस्क्यू किया गया। और अधिकतर घरों में जो जहाँ पे बादल फटा है उसके पास पास के तीन चार घरों पे मलबा घुस गया था और एक मकान पूरा बह गया था, परंतु ये है कि कोई मानव क्षति नहीं हुई है।
तो सुबह पाँच बजे करीब मेरी नींद खुली, आवाज़ आई तो मैं फिर बाहर निकला। तो बाहर निकला तब तक पानी आ रहा था। फिर हम लोगों ने हल्ला किया, अगल बगल हमारे दो तीन आदमी थे, दो तीन मजदूर भी रहते थे मेरे पास। फिर उनको उठाया मैंने, फिर हमने कहा भाई नीचे नहीं जाते, फिर आवाज़ लगाई, नीचे गाड़ियों में ड्राइवर थे उनको उठवाया, उनको कहा भागो, पांच ड्राइवर मेरे साथ भागे इधर। तो करीब हम पंद्रह सोलह आदमी करीब हम थे होंगे उस समय कि जो हम वहाँ से बच के निकले हैं।
पहाड़ों की रानी मसूरी के पास जौनपुर विकासखंड के ग्राम बंगसील में जागरण का पर्व बड़े ही धूमधाम के साथ मनाया गया। हरियाली के आखिरी दिन जहां एक तरफ रात भर पांडव नृत्य का आयोजन किया गया, तो वहीं दूसरी तरफ लोक नृत्यों का भी आयोजन किया गया, जिसमें श्रद्धालुओं ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया।
वैसे इनकी मूर्तियां पूजा भी होती है। विशेषतर यहाँ पे जो देवलसारी में दूसरा मंदिर है, देवदारों के बीच में है, जो हमारे गांव में ये मंदिर है कोणेश्वर महादेव का, इनके अंदर शिव और पार्वती की मूर्तियां हैं। और यहाँ पे हमारा ये जागड़ा बहुत परंपरा से बहुत पहले से ही चलता रहता है।
यहाँ परंपरा से बहुत पौराणिक टाइम से चला आ रहा है। वैसे तो उत्तराखंड में हर जगह ही मतलब देवताओं का नृत्य होता है, लेकिन यहाँ बंगसील में कोणेश्वर महादेव के नाम से ये हरियाली डाली जाती है।
बागेश्वर में युवा CONGRESS के कार्यकर्ताओं ने केंद्र सरकार पर विपक्ष के खिलाफ साजिशन कार्रवाई करने का आरोप लगाया। उनका कहना है कि BJP सरकार विपक्ष के नेताओं को कानूनी मामलों में फंसाकर उलझाना चाहती है, ताकि मनमाने तरीके से अपने स्वार्थों को सिद्ध कर सकें। उप जिलाधिकारी के माध्यम से राष्ट्रपति को भेजे ज्ञापन में युवा CONGRESS के नेताओं ने कहा कि केंद्र की BJP सरकार मनमाने तरीके से काम कर रही है। ज्ञापन के बाद युवा CONGRESS के कार्यकर्ताओं ने तहसील परिसर में जमकर नारेबाजी की।
ये ज्ञापन इसलिए था कि जैसे कि पूरे देश में भारतीय जनता की पार्टी की सरकार, केंद्र शासित सरकार CONGRESS के वरिष्ठ नेताओं को झूठे आरोपों में फंसाने की कोशिश कर रही है और सी बी आई की छापे मरवा रही है, जो कि सरासर लोकतंत्र की हत्या है।
इस समय जो आ, उनके पार्टी के नेता हैं, उनको जो उनके विरुद्ध कार्रवाई की जा रही है, तो उसी के संबंध में एक ज्ञापन दिया गया है, जिसको मैं बतौर प्रशासन के प्रतिनिधि जिलाधिकारी महोदय के माध्यम से इस ज्ञापन को आगे प्रेषित कर दूंगा।
आज आपने देखी उत्तराखंड की क्या क्या खबरें थी, क्या क्या महत्वपूर्ण बातें थी। इसी तरह की बाकी खबरों के लिए आप लगातार जुड़े रहिए संवाद तीन सौ पैंसठ के साथ। नमस्कार।